अस्सलाम वालेकुम जी, आज की वीडियो में हम लोग इस्लामियात के थर्टी MCQs को डिस्कस करेंगे। ये बेसिक इस्लामियात के क्वेश्चंस हैं जो हर मुसलमान को पता होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा ये PPSC, NTS, FPSC के कम्पिटिटिव एग्जाम्स में मोस्टली रिपीट होते हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, how many angels are mention in the Holy Quran. Quran पाक में कितने फ़रिश्तों का जिक्र है? तो कुरान पाक में टोटल सात फ़रिश्तों का जिक्र है। पहले हज़रत जिब्राइल जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर आते थे। दूसरे हज़रत इज़राइल जो कि जान कब्ज़ करते हैं। हज़रत इसरफ इसराफील हैं जो कि सूर फूंकेंगे क़यामत के रोज़ और उसके बाद क़यामत नाज़िल हो जाएगी। उसके बाद मीकाइल हैं जो कि रिज़्क़ और बारिश बरसाते हैं, उनकी ड्यूटी ये है। उसके बाद हफ़ाज़ हैं जो विटनेस के फ़रिश्ते हैं। उसके बाद अर्श के फ़रिश्ते हैं जिन्होंने अर्श को होल्ड किया हुआ है। इसके अलावा किरामुल कातिबीन हैं जो कि हमारे अच्छे और बुरे अमाल लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, literal meaning of Iblis is. इब्लीस के लग़वी मानी क्या है? तो इसका मतलब है डिसअपॉइंटेड वन, जिसने जो है डिसअपॉइंट किया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is referred in the Quran as Ruhul Ruhul Amin. Quran में रूहुल आमीन को कहा गया है, किसको कहा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है हज़रत जिब्राइल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jibrail came dash times into the court of the Holy Prophet. Jibrail dash बार बारगाह रिसालत में आए। तो हज़रत जिब्राइल जो है वो चौबीस हज़ार बार आए थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह का पैगाम लेके, और कुरान मजीद नाजिल हुआ इनके ज़रिए पैगाम आता था। तेईस साल लगे थे कुरान मजीद को नाजिल होने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many times Hazrat Jibrail अलैहिस्सलाम is mention the Holy Quran. Quran पाक में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र कितनी बार आया है? तो टोटल तीन बार कुरान मजीद में जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इबलीस का असल नाम क्या है? तो इबलीस का असल नाम अज़ाज़ील है और ये डेविल्स जो हैं, जितने भी जिन जिन्नात थे उनका ये बादशाह था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many angels participate in the battle of Badr. ग़ज़वा बदर में कितने फरिश्ते शरीक हुए हैं? तो टोटल हज़ार फरिश्ते जो हैं वो ग़ज़वा बदर में शरीक हुए थे मुसलमानों की फ़तह के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the number of angels of hell are, जो जहन्नम के फरिश्ते हैं जिनकी ड्यूटी है जहन्नम में, वो कितने हैं, उनकी तादाद कितनी है? तो टोटल उन्नीस फरिश्ते हैं जो जहन्नम में होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Surah is preface of the Holy Quran. Quran मजीद का दिबाचा कौन सी सूरत है? वेरी फेमस क्वेश्चन, जो करेक्ट आंसर है वो है सूरह फ़तह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many Surah of the Holy Quran start with the word Inna. Quran पाक की कितनी सूरतें हैं जो लफ्ज़ इन्ना से शुरू हुई हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टोटल चार सूरतें हैं, एक है सूरह कदर, एक है सूरह कौसर, एक है सूरह फ़तह और चौथी है सूरह नूर।
सूरा नूह, सॉरी नूर नहीं, सूरा नूह। नेक्स्ट क्वेश्चन है first time in which language Quran was translated. पहली बार कुरान मजीद का तर्जमा किस ज़ुबान में नाजिल हुआ है? तो पर्शियन लैंग्वेज जो है उसमें पहली बार कुरान मजीद का तर्जमा जो है वो नाजिल हुआ था और तर्जमा जो है वो किया था शाह वलीउल्लाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many रुकूज are there in the Holy Quran. Quran मजीद में कितने रुकू हैं? तो कुरान मजीद में टोटल 558 रुकू हैं, 114 सूरतें हैं, चौदह इसमें सजदे हैं, छः हज़ार छः सौ सड़सठ आयात हैं। मक्की सूरतों की तादाद छियासी है और मदनी की तादाद जो है वो अट्ठाईस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which city of the Italy has been mention in the Quran. Quran मजीद में इटली की किस शहर का जिक्र आया है? तो रोम का जिक्र आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which Surah of the Holy Quran are women commanded to cover themselves. Quran मजीद की किस सूरत में औरतों को पर्दा करने का हुक्म दिया गया है? तो ये सूरह नूर में कहा गया है, सूरह नूर की आयत नंबर तेरह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which Surah is the mention of Hajj fasting. E T C हज रोज़ा वगैरह का जिक्र किस सूरत में आया है? तो जो करेक्ट आंसर है वो है सूरह बकरा। सूरह बकरा में हज और रोज़े की कमांड दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the total number of kalimas in the Islam. Islam में कलमा की तादाद कितनी है? तो टोटल कलमा की तादाद जो है वो छः है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kalima is dash pillar of Islam. Islam के आपको पता है कि पांच सतून हैं, पांच पिलर्स हैं। पहला पिलर जो है वो कुरान कलमा पे ईमान लाना है, दूसरा जो है वो ज़कात है, तीसरा नमाज है, चौथा रोज़ा है और पांचवा हज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is recited during Hajj on the way of to Mina. Mina के रास्ते में हज के दौरान क्या पढ़ा जाता है? तो कलमा तौहीद पढ़ा जाता है जो कि चौथा कलमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है at what occasion all the six kalimas are recited by the Musalman. मुसलमान तमाम छः कलमे किस मौका पर पढ़ते हैं? तो छः कलमे जो हैं वो किस मौके पर पढ़े जाते हैं? वेरी फेमस क्वेश्चन, निकाह के मौके पर छः कलमे जो है वो पढ़े जाते हैं। इसके अलावा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहला कलमा कौन है, कौन सा है, नाम पूछा जाता है। पहला कलमा जो है वो तैयबा है, दूसरा कलमा शहादत है, तीसरा कलमा तमजीद है, चौथा कलमा तौहीद है, पांचवा कलमा इस्तिग़फ़ार है और छठा कलमा रद्द कुफ़र है। ये नाम के ज़रिए पूछ लिए जाते हैं। Next question in how many days Allah created the heavens and the earth. अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को कितने दिनों में पैदा किया है? सूरा अराफ जो है उसकी ये सातवीं सूरत है कुरान मजीद में। इसमें ये बहुत फेमस आयत है कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को छः दिनों में नाजिल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many doors of hells are there. जहन्नम के कितने दरवाजे हैं? तो जहन्नम के सात दरवाजे हैं। जो जहन्नम के गार्ड होंगे वो फरिश्ता है, उसका नाम है मालिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है the first meal in Jannah Jannah will be. जन्नत में पहला खाना कौन सा होगा? तो पहला खाना जो जन्नत में होगा वो फ़िश लीवर होगा, वेल्स लीवर जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा पूछ लिया जाता है कि जहाँ जन्नत के कितने दरवाजे हैं? तो जन्नत के आठ दरवाजे हैं और जन्नत में जो फरिश्ते गार्ड होंगे उसका नाम है रिजवान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Paradise is mention in Quran for dash times. जन्नत का जिक्र कुरान मजीद में कितनी बार आया है? तो 150 बार जन्नत का जिक्र कुरान मजीद में आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम met with the Holy Prophet on the dash heaven. हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात किस किस जन्नत के किस हिस्से में हुई है? यानी जन्नत के सात हिस्से हैं और आठ दरवाजे हैं, तो सेकंड हिस्से पे हुई थी और पहले हिस्से पे हज़रत आदम से हुई थी, तीसरे हिस्से पे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हुई थी, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के मौके पे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मेनी फ़र्ज़ वज़ू ऑब्लिगेशंस हैज़। वज़ू के कितने फ़राइज़ हैं? वज़ू के चार फ़राइज़ हैं। पहला है चेहरे को धोना, दूसरा है हाथों को कोहनियों तक धोना, तीसरा है सर का मसा करना और चौथा है पाँव को टखनों तक धोना। इसके अलावा जो है वो गुसल के फ़राइज़ पूछ लिए जाते हैं कि गुसल के कितने फ़राइज़ हैं। गुसल के तीन हैं। पहला तो है कुली करना, दूसरा है नाक में पानी डालना और तीसरा है पूरे जिस्म के ऊपर तीन बार पानी बहाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है minimum number of people required for Friday prayer. नमाज जुमा के लिए लोगों की कम अज़ कम तादाद कितनी होनी चाहिए? तो तीन तादाद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट तकबीर अल्लाह अकबर इन प्रेयर इज़ कॉल्ड। नमाज में पहली तकबीर जो कि अल्लाह को अकबर है वो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है तकबीर एहराम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ मेनी फ़र्ज़ इन हज। हज में कितने फ़र्ज़ हैं? हज में तीन फ़र्ज़ हैं और पंद्रह सुन्नतें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many times command of the erection of namaz is given in the Quran. Quran मजीद में नमाज का जिक्र कितनी बार आया है? तो सात सौ मरतबा कुरान मजीद में नमाज का जिक्र आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Maghrib and Isha both prayers are offered together at. मगरब और ईशा दोनों नमाजें एक साथ कहाँ पे अदा की जाती हैं, इकट्ठी कहाँ पे अदा की जाती हैं? हज के दौरान अदा की जाती है। मुज़दलिफ़ा है एक जगह जहाँ पे ये दोनों नमाजें इकट्ठी अदा की जाती हैं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें जो कि आपके कम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी इंशाल्लाह। Thank you so much.